बॉलिवुड कैफे आज explain कर रहा है एक polish movie इस movie में mother और daughter दोनों एक ही लड़के से attracted होती हैं यह film Poland Film Festival की 2017 की award winning movie है जो कि 2017 में release हुई थी इस movie में mom Eva और daughter जुलका एक shopping mall में shopping कर रही हैं आज जुलका का 18th birthday है इसलिए वो birthday celebrate करने के लिए कुछ सामान खरीदने के लिए दोनों य जुलका ने भी अपने कुछ खास friends को बुलाया है तब ही जुलका store के बाहर देखती है तो वो देख के खुस हो जाती है क्योंकि उसका boyfriend Adrian बाहर खड़ा होता है Adrian जुलका को बाहर बुलाता है Adrian को जब जुलका की mom देखती है तो उसके चेहरे की खुसी अचानक से गयब हो ज ignore करते हुए बाहर चली जाती है जुलका की mom देखती है कि जुलका अपने boyfriend से मिलके काफी खुस है Adrian जुलका का काफी time से boyfriend था जुलका Adrian से काफी जादा प्यार करती थी लेकिन जुलका की mom Eva को इन दोनों का relation बिलकुल भी पसंद नहीं था सौपिंग करके जुलका की mom बाहर आती है जुलका कहती है कि मुझे बड़ी खुसी है कि बहुत सारे लोग आएंगे और हम सब मिलके खुब celebrate करेंगे तब ही Adrian कहता है कि मैं कीज अपने साथ ले आया हूँ अब मेरे फादर घर में कैसे एंटर करेंगे तो जुलका थोड़ी की mom बिलकुल भी पसंद नहीं करती हैं लेकिन सचाई ये है कि जुलका की mom खुद भी Adrian की तरफ काफी attracted थी और Adrian तो खेर जुलका की mom को अजीब नजरों से देखा ही करता था इन दोनों के बीच में अनकही romantic tension साफ दिखाई पड़ती थी जुलका की mom car drive करके लेक house पर जुलक कर देखाई तो दोन समय जुलका Adrian को कहती है कि आजओ तुम भी आजओ मैं तुमें अपना घर दिखा देती हूं लेकिन Adrian कहता है की तुम चलो मैं भी कुछ सामान लेके आता हूं लेकिन जुलका की मॉम एड्रियन से बिना बाद के ही सामान लेके घर की तरफ जाने लगती हैं एड्रियन खुद डिक्की से कुछ सामान उठाता है और जुलका की मॉम के पीछे पीछे जाता है तो जुलका की मॉम कहती हैं कि तुमारी बस एक घंटे में निकलने वाली हैं तुम यहां से चले जाना एड्रियन को पता था कि जुलका की मॉम का बहेवियर उसके लिए कुछ जादा सही नहीं रहता है इसलिए वो without any reaction घर के अंदर चला जाता है एड्रियन घर के अंदर आता है और जुलका की मॉम से बात करना चाता है लेकिन वो जुलका की मॉम से काफी डरता है क्योंकि उसको पता है कि वो कुछ भी कहेगा उसकी मॉम का आंसर नो ही होने वाला है तो भी वो हिम्मत करके कहता है कि जुलका ने मुझे invite किया था अब अगर मैं यहां से चला जाओंगा तो जुलका को अच्छा नहीं लगेगा और उसका birthday spoil हो जाएगा क्या आप ऐसा चाहती है क्या मैम कि उसका birthday spoil हो जाए लेकिन जुलका की मॉम बिना कुछ जवाब दिये ही सामान उठक के वहां से स्टोर रूम की तरफ चली जाती है जुलका की मॉम का कोई जवाब नहीं पाकर एड्रियन फिलाल के लिए यहीं पे रुक जाता है तो थोड़ी देर बाद में जुलका उसकी मॉम को कहती है कि हम लैक में स्विम करने के लिए जा रहे हैं तो जुलका की मॉम एड्रियन की तरफ देखते हुए जुलका को कहती है कि हमें अभी केक बनाना चाहिए लेकिन जुलका कहती हैं कि अभी तो 12 ही तो बजे हैं हमारे पास बहुत सारा टाइम पड़ा है और वो स्विम करने के लिए अपने बॉइफरेंट के पास चली जाती है इस जवाब को सुनके जुलका की मौम थोड़ी डिसपॉइंट हो जाती है जुलका की मॉम अभी घर की सफाई में लग जाती है लेकिन उसका ध्यान अभी भी एड्रियन में ही अटका हुआ होता है। जुलका की मॉम जब खुद को नहीं रोक पाई तो वो घर से बाहर आके देखने लग जाती है कि उसकी बेटी जुलका और एड्रियन क्या कर रहे हैं। जुलका की मॉम घर को बर्थडे पार्टी के लिए तयार करती हैं लेकिन उसके चेहरे पे अब वो खुसी नहीं हैं। जुलका की मॉम डर के मारे एड्रियन की तरफ देखती हैं। जुलका की मॉम थोड़ा सोचते हुए बोलती हैं कि संस्क्रिम तो बात्रूम में रखी हैं। लेकर आती हूँ और वो एड्रियन से धूर हट जाती हैं। बात्रूम में जाते हुए जुलका की मॉम एड्रियन को कहती हैं कि अगली बस एक घंटे के अंदर आने वाली हैं। तुम अपने घर चले जाना फिर जुलका की मॉम बात्रूम में चली जाती हैं। और गहरी सांस लेती हैं उसको नहीं पता कि वो क्या कर रही हैं। वो थोड़ा पानी पीती हैं और सोचती हैं कि वो एड्रियन से इतना अट्रेक्टेट फील क्यों करती हैं। उसको ये बात समझ में नहीं आती वो संस्क्रिम लेती हैं और एड्रियन को दे देती हैं। तो जुलका मॉम के डेकोरेशन को देखती हैं और वो कहती हैं कि मॉम ने ये लेटरंस क्यों लगा दिये। एड्रियन भी जुलका के पीछे जाई रहा होता हैं तो उसको जुलका की मॉम रोक देती हैं और वो कहती हैं कि तुमारे डेड का कॉल आया था तुम्हें घर पे बुलाया हैं कि तुम घर की कीज अपने साथ ले आए हो इसलिए कीज देने के लिए तुम्हें वापस बुल जुलका उसकी मॉम को पूछती हैं कि एड्रियन के डेड ने एड्रियन को कॉल क्यों नहीं किया तुम्हें क्यों कॉल कर दिया तो जुलका की मॉम कहती हैं कि तुम दोनों स्विम कर रहे थे और लैक के पास प्रॉपर नेटवर्क नहीं आता हैं इसलिए उन्होंने मुझे call किया है, अब Adrian को वापस जाना पड़ेगा, Adrian अपना phone देखता है और उसको पता है कि यहाँ network की कोई problem नहीं है, इसलिए वो जुलका की mom के पास जाके कहता है कि मुझे पता है कि मेरे father ने आपको call नहीं किया है, आप मुझे एक chance क्यों नहीं देती हैं तो जुलका की मॉम एड्रियन को कहती हैं कि तुम चाहो तो मैं तुमारे डैड को कॉल कर सकती हूँ और बता सकती हूँ कि तुम मेरी डाटर के साथ क्या कर रहे हो तो एड्रियन confidently बोलता है कि मैं मैं आपकी डाटर से प्यार करता हूँ I'm in love ये बात सुनके जुलका की मॉम बहुत हस्ती है जैसे कि एड्रियन बिल्कुल ही जूट बोल रहा है वो कहती है कि तुम कितने बेसर्म लड़के हो तुमें पता है न क्योंकि जुलका की मॉम को पता था कि वो जुलका का boyfriend होने के साथ साथ वो उसके साथ भी काफी flood करता है तब ही जुलका आती है और कहती है कि keys मिल गई है ले जाओ तो एड्रियन कहता है कि आता हूँ एक मिनट और जाते समय वो जुलका की mom को कहता है कि ये मेरे बस में नहीं है मैं जुलका से सच में प्यार करता हूँ जुलका की mom और एड्रियन के बीच में एक अनकही romantic tension अब ज़्यादा बढ़ रही थी ये दोनों एक दूसरे के करीब तो आना चाते थे लेकिन जुलका की mom का moral inhibition इन दोनों को करीब आने से रोक रहा था अब एड्रियन कीज लेके अपने घर की तरफ जाने वाला होता है तो किचन की विंडो से जुलका की mom देखती है कि जुलका और एड्रियन दोनों बाते कर रहे हैं और जुलका एड्रियन को पूछ रही हैं कि वापस आओ गे न तो एड्रियन कहता है कि शूर मैं जरूर आऊंगा और वो दोनों एक दूसरे के साथ थोड़ा रोमांस करते हैं और फिर वहाँ से एड्रियन चला जाता है एड्रियन के जाने से जुलका की मॉम जैसे थोड़ी रिलेक्स हो गई और उसने गहरी सांस ली जुलका अंधर आके अपनी मॉम से पूछती है कि मॉम आप एड्रियन से इतनी नफरत क्यों करती हो तो एडरियन की मॉम पूछती है कि क्या तो जुलका अपना question repeat करती है कि आप एडरियन से इतनी नफरत क्यों करती हो जुलका की मॉम को समझनी आया कि इस बात पर वो कैसे react करे तो जुलका कहती है कि एडरियन आपके बारे में दिन में बार-बार पूछ रहा था कि अपनी मॉम के बारे में कुछ बताओ तो उसकी मॉम कहती है कि फिर तुमने क्या बताया मेरे बारे में तो जुलका कहती है कि मैंने उसको बताया कि मेरी मॉम कुछ दिनों पहले नेकिड स्विमिंग के लिए गई थी जिसकी वज़े से हमारे नेवर्स ने कंप्लेन कर दी थी और हमारे गाओं के एड्मिनिस्ट्रेशन ने मेरी मॉम को इस बात के लिए वान किया था कि वो आगे से लेक में नेकिड स्विमिंग करने के लिए नहीं जाए तो इस बात पे जुलका की मॉम काफी सर्प्राइज हो जाती है कि ऐसी प्राइवेट बात उसने उसके बॉइफरेंड एड्रियन को बता दी है जुलका बात को कारते हुए कहती है कि मिल्क नहीं है क्या मुझे केक बनाना है तो उसकी मॉम काम को वहीं पे छोड़ते हुए वो कहती है कि मिल्क तो हम खरीद के लाए थे तो जुलका कहती है कि यहाँ पर तो नहीं है तो जुलका की मॉम मिल्क को ढूनने के लिए स्टोर रूम की तरफ जाती है वो देखती हैं कि वहाँ पे बहुत सारे मिल्क की बोतल्स पड़ी हुई हैं जिसको केक और क्रीम प्रिपेर करने के लिए वो सौपिंग मॉल से खरीद के लाए थे लेकिन जुलका की मॉम जुलका को कहती हैं कि मिल्क तो है नहीं मुझे वापस जाकर लाना पड़ेगा और व अब तक थोड़ी ही दूर पहुँचा था क्योंकि वो पैदल चल रहा था जुलका की मॉम कार लेके उसके पीछे जाती हैं और उसको अंदर बैटने के लिए कहती हैं एड्रियन चुपचाप कार में बैट जाता हैं और जुलका की मॉम कार चलाती रहती हैं ये दोनों एक कुछ भी बात नहीं कर रहे थे काफी दिर तक जुलका की मॉम कार चलाती रहती हैं और इन दोनों के बीच में एक आकवर्ट टाइप का साइलेंस रहता हैं थोड़ी दिर बाद में जुलका की मॉम एक सुनसान सी जगत देख के अपनी कार को रोक देती हैं लेकिन अभी भी ये दोनों एक दूसरे से बात नहीं कर पा रहे थे जुलका की मॉम उदास मन से एड्रियन की तरफ देखती हैं तो एड्रियन अपने दोनों हातों से जुलका के मॉम के चेहरे को सेलाता हैं जुलका की मॉम एड्रियन के फिजिकल अट्रेक्शन से अभार चुकी थी और कि उसके फोन पर जुलका का कॉल आ रहा है लेकिन वो जुलका का कॉल काट देती है एड्रियन जुलका की मॉम के पास आता है और उसके चहरे पे अजीब सी खुसी होती है लेकिन जुलका की मॉम इतनी खुस नहीं होती है क्योंकि वो अपनी डिजायर के आगे मजबूर होके एड्रियन के साथ intimate हुई थी बलकि वो दिमाग से नहीं चाती थी कि वो एड्रियन के close भी रहे इसलिए वो हमेशा उससे दूर रहने की खोसिस करती और उसको जब भी वो घर पे आता उसको घर से बाहर निकाल देती लेकिन body की unmitigated chemical desire हमेशा human intelligence पे भारी पड़ती है और यही बात जुलका की mom के साथ भी हुई जुलका की mom एड्रियन से cigarette मांगती है वो cigarette जला के जुलका की mom को दे देता है और फिर से जुलका की mom के close आने की कोसिस करता है लेकिन जुलका की mom अब उसमें कुछ खास interest नहीं दिखा रही थी और वो कहती है कि चले जाओ यहां से प्लीज खतम करती है गहरी सांस लेती है और फिर घर की तरफ निकल जाती एड्रियन अब चला गया है तो जुलका की mom सोचती है कि अब वो जाके अपनी डॉटर का birthday celebrate करेगी जुलका की mom जब लेक हाउस पे पहुंसती है तो वो देखती है कि घर का सारा decoration बिखरा पड़ा है जो जाये थे अब वो नीचे उत्रे हुए हैं और कुछ तो तूटे हुए भी है ये देख के जुलका की mom को बड़ा अजीब लगता है वो घर के अंदर जाती है तो देखती है कि जुलका बे सुद किचन के फ्लोर पर सोई हुई है जुलका अपनी mom से पूछती है कि आपने मेर मिल गया था वो स्टोर रूम में रखा हुआ था ये सुनके जुलका की mom थोड़ी घबरा जाती है और वो जुलका को पूछती है कि तुमने डेकोरेशन क्यों हटा दिया आज तो तुमारा बर्थडे है ना तो जुलका कहती है कि कोई party नहीं होगी यहाँ पर जुलका की mom को अंदरें अंदर काफी डर लग रा था जुलका कहती है कि एड्रियन ने मुझे message किया है कि वो नहीं आएगा और अब वो जिन्दगी में कभी भी उससे नहीं मिलेगा जिसकी वज़े से जुलका को बहुत ज्यादा hurt हुआ और वो काफी रोई और अभी भी काफी रो रही है जुलका की मौम नीचे बैठती है जुलका को कंसोल करने की कोसिस करती है तो जुलका कहती है कि मौम आप हमेशा से सही थी आप सही कहती थी कि एड्रियन अच्छा लड़का नहीं है देखो आज birthday के दिन उसने मुझसे break up कर लिया उसने मेरा birthday पूरी तरह से spoil कर दिया मौम आ जुलका की मौम जुलका को गले लगा देती है लेकिन जुलका को नहीं पता कि उसकी मौम नहीं एड्रियन को बार बार यहां से जाने के लिए कहां और आप वो खुद एड्रियन के साथ romantically involved होके आई है जिसकी वज़से सायद एड्रियन ने उसको message कर दिया कि अब वो उसम नहीं है और जुलका की मौम जो अपनी डॉटर के 18th birthday को celebrate करने के लिए इतनी excited थी आज उसी ने अपनी बेटी के birthday के साथ साथ उसकी love life को भी बरबात कर दिया है और इसी के साथ ये movie end हो जाती है movie का explanation अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कीजेगा हमारे channel को subscribe कीजेगा and thank you for watching